हाय गाइस, मैं हूं मिशा, आप देख रहे हैं Gardening Zone. आज हम लगा रहे हैं रेड चिलीज, जिसको हम lal mirch भी कहते हैं। lal mirch के पौधों को लगाने के लिए मैंने lal mircheं ली हैं। मिर्चों को हम काट कर इनमें से बीज निकाल लेंगे। lal mirch के बीज कुछ इस तरह के होते हैं। मिर्चों के बीजों को मैंने दो दिन तक के लिए सुखा लिया था। सॉइल मिक्स बनाने के लिए मैंने इस तरह का एक प्लास्टिक का बोल लिया है। आप कोई सा भी बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने मिट्टी को नापने के लिए एक डिस्पोजेबल कप लिया है। आप कोई सा भी बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम एक कप भर कर गार्डन सॉइल यानी मिट्टी जो प्लॉट्स गार्डन में होती है डालेंगे। एक चौथाई कप रिवर सैंड यानी रेत डालेंगे जो कंस्ट्रक्शन वगैरह में इस्तेमाल होती है। हाफ कप काउ डंग यानी गोबर की खाद। काउ डंग की जगह पर आप लीफ सॉइल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच नीम खली पाउडर पौधों को फंगस से बचाता है। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। पौधों को लगाने के लिए मैंने इस तरह का एक प्लास्टिक का पॉट लिया है जिसमें इस तरह के कुछ होल्स हैं जो चार बाई चार इंच का है। आप कोई सा भी पॉट इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इस तरह के कुछ पत्थर लिए हैं ताकि पॉट में से मिट्टी बाहर ना निकले। अब जो हमने सॉइल का मिक्सचर बनाया था वो हम अपने पॉट में फिल कर देंगे। आपने पॉट को ऊपर से एक इंच या आधा इंच खाली रखना है। अब lal mirch के बीज ऊपर से डालेंगे। मैं दस बीज डाल रही हूँ। ऊपर से एक सॉइल की लेयर बना देंगे। अब एक इस तरह की प्लास्टिक की स्प्रे बोतल लेंगे, पानी से स्प्रे कर देंगे। पॉट को आपने किसी शेडी एरिया में रखना है ताकि दिन की एक टाइम की धूप लग सके। पच्चीस दिन बाद मेरी मिर्चों के पौधे निकल आए हैं। आप भी lal mirch घर पर बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं। अब हम अपनी मिर्चों के पौधों को पानी दे देते हैं। गर्मियों में रेड मिर्चें लगाने के लिए बेस्ट मौसम फरवरी से जुलाई तक का है। सर्दियों में मिर्चें लगाने के लिए बेस्ट मौसम अक्टूबर से नवंबर तक का है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।